आरएस प्रीलिम्स 2021 की क्या कट ऑफ रहेगी, ये प्रेजेंट टाइम में बहुत बड़ा मुद्दा है। आप सभी लोगों ने कट ऑफ के बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे, जिन वीडियोस में कट ऑफ का हाई प्रेडिक्शन किया जा रहा है और अगर आपके नंबर उतने नहीं बन रहे हैं तो मनी मन दुख भी होता है कि हमारा प्रीलिम्स नहीं हो पाएगा। लेकिन जिन वीडियोज़ में कट ऑफ का लो प्रेडिक्शन किया जा रहा है और अगर आपके नंबर ज़्यादा बन रहे हैं तो मनी मन बहुत खुशी होती है कि इस बार प्रीलिम्स निकाल लेंगे। लेकिन इससे कुछ भी नहीं होने वाला है। आप उन लोगों से कभी कम्पीट नहीं कर पाओगे जिन्होंने मेन्स की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी और मेंस के अकॉर्डिंग आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी स्टार्ट कर दी है। तो Volcano RAS Academy आपको एक सच्चे दोस्त और एक गाइड के रूप में हमेशा यही गाइडेंस देगा कि जिन लोगों के भी 2018 की प्रीलिम्स में जो कट ऑफ गई थी उतने नंबर बन रहे हैं आपके पेपर में, उन सभी को मेंस की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी चाहिए। अब आप सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बोलोगे मैम गारंटी लो कि इतनी कट ऑफ जाएगी। देखो, जितने भी वीडियोज़ बने हैं वो एक्सपेक्टेड कट ऑफ के वीडियोज़ बने हैं और सभी जो एक्सपेक्टेड जो लगाते हैं उनके बहुत सारे बेसिक्स होते हैं। बेसिक्स जैसे कि बहुत सारे पोल होते हैं, बहुत सारे सर्वे होते हैं, जो स्टूडेंट आपके कॉन्टैक्ट में रहते हैं उनसे आप डिस्कशन करते हो कि एग्जाम हॉल में जो स्टूडेंट है उसने किस तरीके से पेपर को व्यू किया होगा। इसके अलावा पेपर का जो लेवल होता है, पेपर में कितने स्टूडेंट की अटेंडेंस होती है, इन सारे चीज़ों के ऊपर जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ का सर्वे निकल करके आता है। तो जो आरपीएससी जो कट ऑफ निकालेगी वो फाइनल होगी। सभी अपने अकॉर्डिंग एक तरीके से एक्सपेक्टेड करने की कोशिश कर रहे हैं और सभी स्टूडेंट को गाइडेंस करने की कोशिश कर रहे हैं कि प्लीज़ अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करो। Volcano RAS Academy फिर से आपको एक ही बात बोलेगा कि जो पढ़ते हो वो कभी भी वेस्ट नहीं जाता है। जो आप पढ़ोगे वो हमेशा आपके काम आएगा। और अगर आप दिल से चाहते हो कि आरएएस आपको बनना है तो आपको स्टडी करनी ही होगी। और जो RAS exam है वो कभी भी एक दो महीने की प्रिपरेशन से आप कभी भी नहीं निकाल सकते हो। इसके लिए आपको रेगुलर नियमित तरीके जो है, रेगुलरली कंसिस्टेंसी जो है वो आपको रखनी होगी। और जब आप में कंसिस्टेंट स्टूडेंट के रूप में आप हार्डवर्क करोगे तभी जा करके उसका एक बेहतरीन रिजल्ट, एक अच्छी रैंक के साथ में जो फाइनल रिजल्ट आता है ना, उसका स्वाद चख पाओगे। तो इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन Volcano RAS Academy आपके साथ में शेयर करता रहेगा। Okay, thank you.